जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। Moonlighting ये एक ऐसा टर्म है जिसको कि समझना आज की डेट में बहुत ज़रूरी है। अगर आप एक आईटी इंडस्ट्री में काम कर रहे हैं, आईटी फर्म में काम कर रहे हैं, तो आपको इस टर्म के बारे में पता होना चाहिए, क्योंकि ये टर्म बहुत ज़्यादा आज की डेट में प्रचलित हो रहा है। और सबसे बड़ी बात, इस टर्म का उपयोग इसीलिए भी किया जा रहा है क्योंकि वर्क फ्रॉम होम कल्चर जो बढ़ा था उसके कारण इस Moonlighting जैसे काम को किसी न किसी ने किसी तरीके से पैदा कर दिया। और आज की डेट में अंजाम ये है कि भाई एक बड़ी कंपनी ने करीब करीब 300 अपने कर्मचारियों को अपनी कंपनी से भी निकाल दिया है। अब ये जो खबर है, ये पूरी खबर आईटी वालों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये पूरी खबर उनसे ही जुड़ी हुई है। और ये जो पूरा कर्मकांड हुआ है ये बस एक शुरुआत है, टिप ऑफ द आइसबर्ग है। अगर ये काम अभी भी नहीं रुका तो और भी ज़्यादा कर्मचारियों को, जो कि आईटी प्रोफेशनल्स होंगे ऑब्वियसली, उनको अपने काम से हाथ धोना पड़ेगा। तो आने वाले दिनों में अगर इस तरह की और भी खबरें सामने आए कि भाई इतने फला कर्मचारियों को अपनी नौकरी धो-, हाथ धोना पड़ा, तो कोई बड़ी बात नहीं है। इसलिए सतर्क होना और जानकारी रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सूचना प्रौद्योगिकी कंपनी Wipro लिमिटेड ने अपने 300 कर्मचारियों को नौकरी से निकाल दिया है। कंपनी ने दावा किया है कि तमाम कर्मचारी Wipro की प्रतिद्वंदी कंपनियों के लिए चोरी छुपे काम किया करते थे। बता दें कि पिछले कुछ समय में Moonlighting के खिलाफ ये किसी कंपनी की सबसे बड़ी कार्रवाई है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार बुधवार 21 सितंबर को अखिल भारतीय प्रबंधन संघ, अ, के राष्ट्रीय सम्मेलन में Wipro के चेयरपर्सन Rishad Premji ने इस मामले पर अपना पक्ष रखा। उन्होंने कहा कि Wipro कंपनी के पास ऐसे किसी भी कर्मचारी के लिए कोई जगह नहीं है जो Wipro से सैलरी लेते हुए प्रतिद्वंदी कंपनियों के साथ भी काम कर रहा है। Wipro के चेयरमैन ने कहा कि कर्मचारी अपने दूसरे या सप्ताहांत के काम के बारे में संगठन के साथ पारदर्शी ढंग से बातचीत कर सकते हैं। हमने लेकिन 300 ऐसे कर्मचारियों की खोज की है जो प्रत्यक्ष प्रतिद्वंदी कंपनियों के लिए काम कर रहे थे। बता दें कि यदि कोई कर्मचारी एक समय में एक से अधिक कंपनी के लिए काम करता है तो उसे Moonlighting कहा जाता है। Moonlighting के बारे में और जरा समझते हैं तो Moonlighting यानी एक समय में एक से ज्यादा कंपनी के लिए काम करना। वर्क फ्रॉम होम के कारण, जो कि कोविड के दिनों के बाद से इंटरनेट आधारित कंपनियों के लिए सुचारू ढंग से काम चलाते रहने के लिए एक आदर्श सा बन गया था, इसके कारण बहुत सारे कर्मचारी Moonlighting के पक्ष में रहते हैं। कंपनी से मिलने वाली सैलरी के अलावा वो एक्स्ट्रा काम करके कुछ अधिक कमाने की सोच रखते हैं। Wipro के चेयरमैन Rishad Premji ने हाल ही में इसको लेकर एक ट्वीट भी किया था। Moonlighting की तुलना उन्होंने धोखाधड़ी से की। उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा कि तकनीकी उद्योग में Moonlighting करने वाले लोगों के बारे में बहुत सारी बकवास है। सादा और सरल भाषा में ये सिर्फ और सिर्फ एक धोखा है। Rishad Premji से उलट Tech Mahindra के सीईओ सीपी गुरनानी ने Moonlighting का समर्थन किया और लिखा कि समय के साथ बदलते रहने के लिए Moonlighting जरूरी है। Wipro के चेयरमैन ने यह भी बताया कि Moonlighting को धोखाधड़ी का नाम देने के बाद उन्हें बहुत सारे हेट मेल भी प्राप्त हुए, लेकिन इसके बाद भी अपनी बात पर अडिग हैं। और देखिए, अगर कोई कंपनी का सीईओ ऐसी बात बोल रहा है तो भाई कर्मचारी आखिर क्या कर सकते हैं। अगर आप किसी से सैलरी ले रहे हो और दूसरे के लिए काम कर रहे हो, वो भी आपके एम्प्लॉयर की जानकारी के बिना, तो हो सकता है कि वो उस तरह का कदम उठा ले। और आईटी इंडस्ट्री तो वैसे भी इतनी बड़ी, इतनी बूमिंग इंडस्ट्री है जहां पर कि पैसा भी काफ़ी अच्छा लोग कमाते हैं।
ऐसे में अगर कोई इस तरह का काम कर रहा है वो भी कंपनी के साथ ट्रांसपेरेंसी ना बरतते हुए, तो कहीं ना कहीं गड़बड़ हो जाती है। क्या होता है कि इतनी बड़ी कंपनीज जो रहती हैं कहीं ना कहीं वर्क लाइफ बैलेंस को लेकर भी काफ़ी ज़्यादा आर एन डी करती हैं। तो ऐसे में अगर वो आपको वीकेंड ऑफ दे रहे हैं तो उनका कहने का मतलब सिर्फ ये है कि आपको वीकेंड इसलिए दिया जा रहा है जिससे कि आपकी प्रोडक्टिविटी उस संबंधित कंपनी के लिए अच्छी रहे। लेकिन अगर आप उस वीकेंड का उपयोग इस काम में कर रहे हैं कि हम दूसरी जगह और पैसा कमाएंगे, तो कहीं ना कहीं ये कंपनी के साथ धोखा हो जाता है। मेरे स्टूडियो फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।